महामारी से जन की खिलाव टिककरण अभियान तो जन्वरी महीने से ही शुरू हो गया था लेकिन पहले चरण में किवल फ्रेंट लाइन वर्कर्स और स्वास्ट कर्मियों को ही वैक्सिन का डोस दिया गया था लेकिन अब बारी है आम जल्दा की जीहां देश भर में अब जल्द ही आम नागले को को कोरोना वैक्सिन दी जाएगी खबरों के अनुसार अगले महीने यानि की मार्च से 50 साल साथ एकुम्र के लोगों की साथ साथ बीमार लोगों का टिककरण चुरू हो सकता है सरकार की तयारी मार्च के पहले हफ़ते से ही आम जंता को वैक्सिन देने की है स्वास अच्चे बनवर पत्र में राजज़ह चे कहा है कि वह मार्च से सभी स्वास्त केंडियों में टिककरण की तयारी शूरू करें इनमें अस्पताल, मेडिकल कॉलिज, प्रात्मिक स्वास्त केंद से लेकर उपकेंज तक शामिल है वैक्सिनेशन के लिए इन केंडरों में कोल्ड चीन तयार करने और ये सुनिश्चित करने को कहा गया है चोटी पर्दे की चोटी बहु यानि की रुबिना दिलैक ने कल शाम बिग बॉस 14 का खताब अपने नाम किया है लगग 22 कंटेसिंग को 30 चोटे हुए रुबिना दिलैक ने बिग बॉस 14 की चमचमाती टॉफी और 35 लाग की प्राइज मनी को अपने नाम किया अक्टर्स का बिग बॉस की घर में ये चकर आसान नहीं था बिग बॉस 14 सीजन में रुबिना दिलैक ने अपने पती अभिनत शुकला के साथ शिर्कत की थी रुबिना ने पहले दिन से लेकर आखरी दिन तक बिग बॉस की घर में हर्ट शोकी बड़ी परिशानी का अकेले और डट कर सामने किया था रुबिना को कई बार शोक के होई सामन खान ने भी पटकारे लगए थी इसके बावजूद वो अपनी लड़ाई लड़ती दिन देशवर में कोरोना संक्रमन एक बाच पर बढ़ने लगा है देश की आतिक राज़सानी महाराशवर में एक बार कोरोना ने अपने तैसान में फिर से शुरू कर दिये हैं महराशों में अचानक संक्रमन के मामले बढ़ने से सरकार की परिशानिया बढ़ गई है वहीं आज से राज के कई शेरों में दोबारा लोगडाउन लागू किया जा रहा है आपको बता दें कि पूर्णे संक्रमन को बढ़ता देखते हुए महराशों के अमरपती और अचलपुर में संपून लोगडाउन लगाया गया है जो आज यानि की 22 परदरी राज 8 बजे से 1 मार्च सुबह 8 बजे तक लागू रहेगा यवतमाल अकोला और अकोर्ट में कल सुबह 6 बजे से 1 मार्च सुबह 6 बजे तक संपून लोगडाउन लोगडाउन रहेगा हाला कि इन जिलों में आमिशत सुवधायन जारी रहेगी कॉंग्रेस पार्टी को खालभी में एक बड़ा चर्का लगा है पुझजरे की नारायन सामी सरकार ने आज विधान सबा में बहुमत हो दिया जिसके बाद मुखमत्रे नारायन सामी ने सदन में अपना भाशन देने के बाद राज जिपाल तिलिन साई सौंदर राजिन को अपना इस्तिपा सौप दिया है नारा इंसामी ने इस्टिपा देने के बातकाज ते कर्णें बीजेपी 57-59 ए विधायकों को वोतनी करनी की plan को तुकरा दिया है जिसके चलते हमने सदन की कारेबाओं का बहिश्कार कर अपने मिंधे बंडल के साथ इस्टिपा दे दिया है नारायन सामी में सरकार गिरने का पूरा तीटरा पूर्व उपराजिपाल के रंबेडी और केले सरकार पर खोड़ा है उन्होंने कहा है कि पूर्व उपराजिपाल और केले सरकार गिराने में कोई कसर नहीं छोड़ी लेकिन हमारे विधायत संगड़िक है जिसके चलते हमने पाथ साल सरकार चलाए बतादे कि फुर्दुचेरी में आज चोईंवार को हुए फ्लोर टेस्ट में मुख्यमंत्री नारायन सामे अपना बहुमत्साबित ना कर पाने के बाद राजिक उनकी पार्टी अगले चुनाव का सामना कर लेगी इससे पहले विदानसबा में हमनामा देखने को मिला और कॉंगेस के विदायक उनकी से बाहर मिटाई रहे पार्टी पार्टी से पहले मुख्यमंत्री ने भाववग भाष्टन दियो और शेवे सरकार पर अपनी सरकार को अर्षित करने के आरोप लगा है आउटको बता दो की पुर्बचेरी 33 सदस्यों वाले गिधांज़भा हैं इक रविवायकों कॉंग्वेज के दायक लक्षमी नरायन और बिम्टे विधायक मैंटे से इसमिजम के लिटेशन के बाद कॉंग्वेज दीमक के पास 11 विधायक बचे हैं वहिराज जिव विधानचबा कि साथ सीज़े अभी भी खाली है उत्रप्रदीश विधानचबा में भी आज से बजट जटर शुरूर गुआ है और वितमर्जी सुरेश खना ने योगी सरकार का अंतिम फून बजट पेश किया है ये अंतिम फून बजट इसली है क्योंकि अगले साल उत्रप्रदीश में चुनाव होना है यूपी में होने बाले विधानचबा चुनावों की चलते इस बजट को चुनावे बजट का नाम दिया गया है इसके साथ ही आयोधिया के लिए 140 करोड रुपे दिये गए है 101 करोड रुपे आयोधिया में एयरपोर्ट और रामबंदिन तक के रास्ते के लिए 300 करोड रुपे का एलान किया गया है गबन और दीव के सांसत मोहन देलकर को लेकर एक चौका देने वाली खबर सामने आ रही है सोंवार को मोहन देलकर का शव मुंबई के एक फोटल में विला है जिसके बाद पूरे लाके में संसनी फैल गई मुंबई के मरीन ड्राइफ से तेक वोटल में मोहन देलकर कमरत शरीर पाया गया इस मामले की सूचना मिलते ही मुंबई पलिस तुरेंट की मौके पर खौची और मामले की जाच की जा रही है मोहन देलकर के इस केस को अभी तक सुसाय कर नाम दिया जा रहा है हाला कि पलिस द्वारा अभी तक इस मामले में कोई भी अधिकारी जानकारी सामने नहीं आई है बता दे कि मोहन देलकर क्योंब 58 साल की गुदादरा और नागर हवेली लोगसबा छेक्र के निर्दली सांसर है साल 1998 में मोहन देलकर पहली बार इस संद्धी शेत्र से सांसर चुने गए थे उसके बाद कई बार वो यहां से सांसर बने देलकर कॉंग्रेस खावर रह चुके हैं लेकिन बाद में उन्होंने निर्दले ही चुनाव लड़ने का फैसला किया पुट्चेरी में कॉंग्रेस की बी नरायन सामी सरकार गिरने के जटके के बाद सुनिया गांडि और राहुल गांडि को एक और बड़ा जुटका लगा है नैशनल खेराल्ड मामले में लोवर कोट में सुनवाई पर रोक लगाते हुए सुनिया गांदी और राहुल गांदी से बीज़पी सांसर सुब्रमन्यन स्वामी की याचिका जवाब देने कहा है लोवर कोर्ट में सुनिया और राहुल के खिलाब केस चलाय जाने की इजाज़त देने से इंकार किया है और सुब्रमन्यन स्वामी की याजिका पर 12 अप्रेल तक जवाब देने का आदेश जारी किया है दरजल बीज़ेपी सांसर सुब्रमन्यन स्वामी ने नैशनल हेराल्ड मामले में लोवर कोर्ट के फैसले को दिल्ली हाई कोर्ट में चुनाती दी है सुब्रमणियन स्वामी ने राहुल गांधी और सुनिया गांधी के आलावा आन्ने लोगों पर नैशनल हेराल मामने में धोका धड़ी और अवेर तरीके से धन चुटाने की साज़े श्रचने के आरोप लगाये हैं पश्चिम बंगाल के दौरे पर हैं पश्चिम बंगाल में नुआ पाड़ा से दक्तिन इश्वर तक मैट्रो रेलवे के इफस्तार का उधगाटन करने के लिए पहुंचे पीम मोदी ने अपने भाशन के शुरुआत बांगला में अभेरंदन कर देगी रधानमंद्री ने कहा कि आप लोगों का ये उत्सा ये उमंग ये उर्जा फोलकदा से लेकर दिली तक बहुत बड़ा संदेश दे रहा है अब पश्चिम बंगाल परिवर्थन का मन बना चुका है रधानमंद्री मोदी ने पिछली सरकारों पर हमला बोलते हुए कहा कि आ रधानमंद्री मोदी ने कहा कि आप हमें और देर नहीं करनी है हमें एक पल भी रुकना नहीं है हमें एक पल भी गवाना नहीं है इसी सोच के साथ आज देश में आधुनिक इंफ्रस्ट्रक्टर के निर्मान पर अबूत्पूर्व जोड़ दिया गया अबूत्पूर झाल झाल